इस वीडियो में आपको class 9 संस्कृत विषय का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। यदि आपको और भी सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS Education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इस कोने में आपको वेबसाइट का नाम दिख रहा होगा, इस वेबसाइट से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जाम समय 3 घंटे, कुल अंक 80। नीचे यहाँ पे सामान्य निर्देश दिए गए, इसमें पहला पॉइंट है प्रत्येक खंड के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी के आंसर आपको एक ही जगह पे लिखने हैं। सेकंड पॉइंट है प्रश्न संख्या आपको वही लिखनी है जो प्रश्न पत्र के अंदर दी गई है। थर्ड पॉइंट है श्रेष्ठ अंक लेने के लिए आपको जो है सुस्पष्ट जो लेख लिखना होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे खंड क अपठित अवबोधनम, ये आपका 10 अंक का रहेगा। खंड ख रचनात्मक कार्य, ये आपका 10 अंक। खंड ग पठित अवबोधनम 24 अंक। खंड ग अनुप्रयुक्त व्याकरण, ये आपकी 19 अंक। खंड अड़ पाठ आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न, ये आपके 17 अंक के रहेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे खंड क अपठित अवबोधनम। फर्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे आपको गद्यांश दिया गया, इस गद्यांश को आपको पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछेंगे उनके आंसर आपको जो है संस्कृत भाषा में लिखने हैं। सबसे पहला है एक पद में जो आपको इनके आंसर लिखने हैं और एक एक नंबर के दो क्वेश्चन यहाँ पे आपको करने हैं, तीन दे रखे हैं लेकिन आपको कोई भी दो करने हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है विशाल है सालम लित्रुह कुत्र आसीत, तो इसका राइट आंसर है गोदावरी तीरे, फर्स्ट का आंसर रहेगा। ख व्याधे कान विक्रिय प्रच्छन्नो भूतवा स्थित, तो इसका राइट आंसर है तंडुलान, सेकंड का आंसर रहेगा। थर्ड है सर्वथा कीदृशम कर्म न कर्तव्यम, तो इसका राइट आंसर है अविचारितम। लास्ट में आपको जो है यहाँ पे इसका आंसर दिख जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें ब, इसमें जो आपको पूर्ण वाक्य में इनके आंसर लिखने हैं, दो दो नंबर के यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, 4 नंबर के दे रखे हैं तीन, लेकिन आपको कोई भी दो करने हैं। सबसे पहला है कपोत राज है कान प्रत्याह, तो इसमें क्या आ जाएगा तंडुल लुब्दान। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो यहाँ पे दिख रहा होगा तंडुल लुब्दान, ये पूरा आपको जो स्टेटमेंट लिखनी है, यानी कि कपोत राजा है तंडुल लुब्दान कपोतान प्रत्याह। सेकंड ख पक्षिण है कुत्र निवसंती सम, तो इसमें क्या आ जाएगा सालम लीत्रो। ये अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ऊपर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। वैसे तो ये दे रखा है लेकिन अगर आपको एग्जैक्ट लिखना है तो इसमें आपको लिखना पड़ेगा सालम लित्रो, ठीक है। ये जो आपको कंप्लीट जो है यहाँ पे लाइन आपको लिखनी है कुत्तर की जगह पे। नेक्स्ट है व्याधह कदा तंडुलान विक्रिय जालम विस्तारितवान, तो इसमें क्या आ जाएगा रात्रो। अगर आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको जो है इसका आंसर दे जो है देखने को मिलेगा। अगर आप ऊपर जो है इसको पढ़ेंगे तो कंप्लीट जो है यहाँ पे आपको दे रखा है। देखिए सबसे ऊपर व्याधह रात्रो तंडुलान विक्रिय जालम विस्तारितवान, यानी कि कदा की जगह यहाँ पे आपको लिखना है रात्रो। अगर आप ऊपर जो है आपको देखने को मिलेगा गद्यांश में।
सह पार्ट देखिए यहाँ पे आपको इसका उचित शीर्षक लिखना है और ये जो शीर्षक है आपको संस्कृत भाषा में लिखना है, ये आपका एक नंबर का रहेगा। तो इसमें आ जाएगा सर्वथा अविचारितम कर्म न कर्तव्यम, सर्वथा अविचारितम कर्म न कर्तव्यम। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए द, इसमें आपको जो है इनके जो नीचे इनके पार्ट पूछे गए हैं, यहाँ पे आपको तीन करने, एक एक नंबर के जो है तीन क्वेश्चन आपको करने हैं। यहाँ पे दे रखे हैं अपने पास चार। तो इसमें सबसे पहला क्या प्रत्याह का संधि विच्छेद करना है, तो प्रत्याह का क्या बनेगा, प्रति प्लस आह, इसका बनेगा प्रति प्लस आह, यानी कि जो है इसमें अपना सेकंड जो सेकंड ऑप्शन ये राइट होगा। ख में निवसंती, इसमें कौन सा अलंकार है, तो इसमें जो है लट अलंकार है, सॉरी लट लकार है, लंक, लकार पूछा इसने, तो इसमें लट लकार है। नेक्स्ट है विशाल है सालम लित्रो है, इसमें विशेषण पद कौन सा है, तो इसमें विशेषण पद है विशाल है, बड़ा, यानी कि सेकंड ऑप्शन राइट है। व्याधह में जो आपको विभक्ति बतानी है तो इसमें कौन सी विभक्ति है, प्रथमा, इसमें फोर्थ ऑप्शन राइट होगा। खंड ख यहाँ पे स्टार्ट हो गया है रचनात्मक कार्य, तो इसमें देखिए यहाँ पे यानी कि विद्यालय की तरफ से जो है शैक्षणिक भ्रमण, यानी कि कोई टूर जा रहा है तो आपको जो है आपके पिताजी से पैसे मंगवाने हैं, तो उसके लिए जो आपको यहाँ पे एक पत्र लिखना है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डेट लिखनी है, साथ ही साथ अगर आप पत्र लिखने के लिए नीचे यहाँ पे मंजूषा दिए गए हैं, यानी कि नीचे जो है यहाँ पे शब्द दिए गए वो आपको लिखनी है। सबसे पहला है मम, मम के साथ यहाँ पे क्या जाएगा आपका प्रथम जो है प्रथम स्तरीय परीक्षा, सबसे पहले वाले में आएगा प्रथम स्तरीय परीक्षा, यानी कि मेरी जो है प्रथम स्तरीय परीक्षा पूरी हो गई है। मम विद्यालय अध्यापिका शैक्षिक, दूसरे में जो आएगा यहाँ पे आपका भ्रमणाय, यानी कि हमारे स्कूल की तरफ से जो है घूमने के लिए जो है, यानी कि जो अध्यापिका है वो एक टूर ले जाना चाहते हैं पढ़ाई से रिलेटेड। थर्ड है एतर्द पंचाशत, यानी कि पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पे चाहिए, तो थर्ड में क्या आ जाएगा रुपये काणी, यानी कि पाँच सौ रुपये, थर्ड में रुपये काणी। फोर्थ है यदि बहुत है, फोर्थ, तो इसमें आ जाएगा अनुमति, यदि आप हमें मुझे परमिशन दो, फोर्थ में आ जाएगा अनुमति है। स्यात् तर, तरही है अहम पी गच्छेम, यानी कि मैं भी जा सकूँ। अतः है लास्ट में आपका बच गया फाइव का कृपया, अतः कृपया जो इतने रुपए हैं, यानी कि रिक्वेस्ट की जा रही है कि इतने रुपए जो है हमें भिजवाने का जो है कष्ट करें। गृह सर विवह मम प्रणाम, घर पे सभी को जो मेरा प्रणाम देना। लास्ट में जो है नाम बता दिया मैंने आपको जो है यहाँ पे कौन कौन से भरने हैं, आपको अच्छे दिख होगा। सेकंड क्वेश्चन में देखिए ख पार्ट, ये भी आपका जो है पाँच नंबर का रहेगा, ऊपर वाला भी आपका पाँच नंबर का था। चित्र को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे बच्चा साइड में तालाब में जो है यहाँ पे नहा रहा है, यहाँ पे अपने पास जो एक मोर है, एक साइड में आपको पेड़ दिख रहा होगा, उसके ऊपर जो है पक्षी बैठे हैं, कुछ पक्षी जो है उड़ रहे हैं। सबसे पहले अगर आप मंजूषा देखेंगे, यानी नीचे यहाँ पे देखिए ब्लैंक भी दे रखे हैं साथ ही साथ। सबसे पहले अस्मिन चित्रे एक है डैश वृक्ष आसित, यानी कि इसमें एक पेड़ है और पेड़ कैसा विशाल है, तो सबसे पहले वाले में आएगा विशाल, यानी कि अगर आप देखेंगे तो पहले वाले में विशाल, विशाल है। जले एक है डैश स्नान करोति, यानी कि जल में जो है एक स्नान कर रहा है, कौन स्नान कर रहा है? नर है, यानी कि आदमी। तो सेकंड में जो है यहाँ पे क्या आ जाएगा? ख, ख में नर है। ग वृक्ष है बहव है संति है, यानी कि वृक्ष, वृक्ष के ऊपर जो है कौन है? पक्षी हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा यहाँ पे? पक्षी, खगा, खगा को क्या बोलते हैं? पक्षी, तो ग में आएगा खगा। अगर फोर्थ की बात करें, ग चित्रे वृक्ष समीप है डैश अस्ति, यानी कि वृक्ष के समीप क्या है? एक तालाब है, तो इसमें अगले में क्या आ जाएगा? ग में तालाब, यानी कि तड़ाग है। और लास्ट में वृक्ष से अदह नृत्य, वृक्ष के पास कौन नाच रहे हैं? मयूर है, यानी कि मोर। लास्ट में क्या आ जाएगा? अड़ह। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए खंड ग, इसमें थर्ड क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर इसका हिंदी जो है सरलार्थ आपको करना है। तो ये जो है चार नंबर का है, इसमें आपको दो दे रखे हैं, कोई भी आपको एक करना है, तो आप इसको पढ़ लीजिए। वैसे मैं आपको आइडिया दे देता हूँ कि ये कहाँ से जो है आपको पूछा गया। ये आपका जो है पाठ पाँच भ्रांतो बालह से जो है लिया गया है। और इसी की ओर में अगर हम सेकंड की बात करें तो ये आपका लिया गया है पाठ तीन गोदोहनम से। इसका हिंदी जो है आप खुद अपनी लैंग्वेज में कर सकते हैं। नेक्स्ट है फोर्थ क्वेश्चन, अधोलिखित श्लोक जो है इसका जो है हिंदी में आपको श्लोक की व्याख्या करनी है। वैसे मैंने ऑलरेडी वीडियो वगैरह बनाई हुई है या फिर मेरी वेबसाइट के ऊपर जाके आप देख सकते हैं। चार नंबर का ये, तो इसकी व्याख्या आप खुद कर सकते हैं। ये आपका पाठ चार सूक्ति मौक्तिकम से लिया गया है। और इसी के अथवा में जो दूसरा श्लोक है ये आपका पाठ छः लोह तुला पाठ से जो है लिया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, ये आपके जो है दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आपको करने हैं, चार नंबर, ठीक है। और कोई भी जो है यहाँ पे आपको दे रखी है, तो इसमें आपको जो है सूक्ति दे रखी है, इसका आपको जो है हिंदी भाषा में इनको लिखना है। इसी के अथवा में जो है देखिए यहाँ पे ये भी जो है एक एक नंबर के चार क्वेश्चन, दोनों में से आपको एक करना है, या तो आप ऊपर वाला कीजिए या नीचे वाला। तो देखिए यहाँ पे श्लोक दिया गया, सबसे पहले में देखिए फिलिंग the blanks भरने यानी कि ब्लैंक, सबसे पहले पहले वाले में यतेनन, तो इसमें क्या आ जाएगा वृत्तम, सबसे पहले वाले में आ जाएगा वृत्तम। दूसरा जो है इसमें आ जाएगा च याति, दूसरे में याति। थर्ड में आएगा वित्तम, और लास्ट में जो आपको दिख रहा होगा हतो हता है, तो इसमें आ जाएगा सीण। आपको यहाँ पे भरना है वन टू थ्री और फोर। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, यहाँ पे आपको गद्यांश दिया गया है, इसको आपको पढ़ना है, इसी के आंसर जो आपको संस्कृत भाषा में लिखने हैं। इसमें एक एक नंबर के जो है तीन हैं, आपको चार पूछे गए हैं, लेकिन आपको केवल तीन के आंसर आपको देने हैं जो आपको ठीक लगे। तो आप पढ़ सकते हैं। सबसे पहला है केन ओस्तकलम प्राणवायु वितर वितरंती, तो इसमें क्या आ जाएगा शीतल मंद मंद सुखदवान। तो इसमें अगर आप ऊपर देखेंगे तो इसी में जो आपको आंसर मिल जाएगा, यहाँ पे देखिए ये रहा शीतल शीतल मंद सुखदवत पवना, तो ये जो इसका आंसर रहेगा पहले वाले का कै का।
सबसे पहले वाले का जो आंसर है ये क का। दूसरा है सरित है कीदृशम जलम प्रत्यंती, तो इसमें क्या आ जाएगा? अमृत स्वादु। तो इसमें यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसी के अंदर जो है आपको सबसे ऊपर मैं आपको यहाँ पे देखिए बॉक्स बना देता हूँ, अमृत स्वादु, ये जो आंसर है सेकंड वाले का रहेगा। सरित है कीदृशम की जगह आपको क्या लिखना है? अमृत स्वादु। नेक्स्ट है यहाँ पे गय का मानव है किम नाश्यंती, तो मानव है मानव है पर्यावरणम नाश्यंती। तो अगर आप देखेंगे तो इसका जो है राइट आंसर आपको लास्ट में मिल जाएगा, पर्यावरणम मतलब नाश्यंती। नेक्स्ट है अपना गय का औषध कल, कल्पम प्राणवायुम अनियो विशेषण पद, इसमें जो विशेषण पद क्या है तो इसमें विशेषण पद आपका है औषध कल्पम, ठीक है, ये जो आपका क्या रहेगा विशेषण पद। क्वेश्चन सेवन नीचे श्लोक दिया गया है संस्कृत जो है संस्कृत पूर्ण वाक्य में जो आपको इनके आंसर लिखने हैं, इनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन दे रखे हैं, तीन, लेकिन आपको करने हैं कोई भी दो। तो इसको जो है यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। इससे रिलेटेड पहला प्रश्न है जंतव है केन तुष्यंती, तो इसमें क्या आ जाएगा? प्रिय वाक्य पदानी, यानी कि पहला जो है सबसे पहला जो वर्ड है यह आ जाएगा केन की जगह पे। ख पा ख का देखिए दरि, दरिद्रता कुत्र न भवेत, दरिद्रता वचने न भवेत, तो इसमें आ जाएगा वचने। सेकंड वाले में जो कुत्र है इसमें क्या आ जाएगा? वचने। गय का पार्ट देखिए जंतव है इत्यत्र का विभक्ति, तो जंतव के अंदर जो है कौन सी विभक्ति है? प्रथमा, इसमें जो विभक्ति है प्रथमा है। नेक्स्ट यहाँ पे ख का रेखांकित जो है वो शब्द दिए गए हैं, इनसे आपको हटा के इनकी जगह पे ऐसा शब्द यूज करना जिसे इनसे प्रश्न निर्माण हो सके। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे देखिए एक नंबर के तीन आपको जो है पांच दिए गए हैं, लेकिन आपको कोई भी तीन करने हैं। सबसे पहला है जो है वृक्ष कर्तनात् शुद्ध वायु न प्राप्त, तो इसमें क्या आ जाएगा सबसे पहले वाले में कस्मात। सेकंड है प्रकृति ही जीवन सुखम प्रदत्ताति, तो जीवन सुखम की जगह पे दूसरे वाले में क्या आ जाएगा? किम। नेक्स्ट क्या क्या है सवर्ण काकम निवारणति बालिका प्रार्थयत, तो इसमें क्या आ जाएगा थर्ड वाले में आपका जो गै वाला इसमें आ जाएगा कम। गै का मलिका सखी भी स धर्मयात्रो यात्राई गच्छति सम, तो यहाँ पे जो घ है इसमें आ जाएगा आपका का भी। नेक्स्ट है लास्ट वाला है मोदकानी पूजानी मित्या मितानी रचितानी आसन, तो लास्ट वाले में जो आपका आएगा ये आएगा कानी, लास्ट वाले में आ जाएगा कानी। नेक्स्ट आगे चलते हैं क्वेश्चन नाइन। क्वेश्चन नाइन में क्या है कि आपको जो है शेष मुसी भाग एक में से कोई भी आपको एक श्लोक लिखना है जो आपको कंठस्थ हो, कंठस्थ का मतलब हो याद हो, और ये आपका चार नंबर का रहेगा। और एक बात का आपको याद रखना है कि जो है इस प्रश्न पत्र के अंदर वो नहीं होना चाहिए, इस क्वेश्चन पेपर के अंदर नहीं होना चाहिए वो।
नेक्स्ट है खंड घ, व्याकरण से आधारित प्रश्न पूछे गए हैं। क्वेश्चन टेन यहाँ पे देखिए, एक दो दो नंबर का एक प्रश्न दिया गया है, यानी कि आपको संधि दे रखी है, व्यंजन संधि और गुण संधि दोनों में से आपको एक की परिभाषा लिखनी है, हिंदी में लिखनी है और साथ ही साथ उदाहरण भी लिखना है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं व्यंजन संधि क्या होती है। तो व्यंजन का स्वर या व्यंजन से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे मैं उदाहरण लिख देता हूँ, अभि प्लस शेख, तो इसका क्या बनेगा? अभिषेक। याद रखना इसका क्या बनेगा? अभिषेक। नेक्स्ट अगर हम बात करें गुण संधि, तो गुण संधि क्या होगी यहाँ पे? जब संधि करते समय ए या आ के साथ ई या बड़ी ई आ जाए तो ए बनता है, ए या आ के साथ उ या बड़ा उ आ जाए तो ओ बनता है, ए या आ के साथ री आ जाए तो अर बनता है, तो यह गुण संधि कहलाती है। जैसे पर प्लस उपकार, अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ इसका आंसर, यानी कि एग्जाम्पल पर प्लस उपकार, तो इसका बनेगा परोपकार, ठीक है, परोपकार। आपको यहाँ पे देखिए कमेंट सेक्शन में मेरे को जो है एक संधि करके बतानी है, एकैक, एकैक का जो है यहाँ पे क्या संधि बनेगी, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताएंगे। एकैक का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगी और इसमें कौन सी संधि है, जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। इसका सेकंड पार्ट है, ये भी आपका जो है दो नंबर का, यानी कि दोनों में से आपको एक करना है। यहाँ पे द्वंद्व समास दे रखा है और एक दे रखा है तत्पुरुष समास। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं द्वंद्व समास के बारे में क्या होता है। तो जिस समास में प्रथम और द्वितीय दोनों पद प्रधान होते हैं उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे आजकल, आजकल, इसका क्या बनेगा? आज और कल, इसका बनेगा आज और कल। नेक्स्ट अगर नेक्स्ट जो है यहाँ पे तत्पुरुष समास, समास का वह रूप जिसमें द्वितीय पद या उत्तर पद प्रधान हो उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। समास करते वक्त बीच की विभक्ति का लोप हो जाता है। उदाहरण के लिए जलधारा, जल की धारा, देशभक्ति, देश के लिए भक्ति। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए गए कर्म कारक और संप्रदान कारक की परिभाषा लिखनी, ये भी जो आपका दो नंबर का है एक करना आपको। सबसे पहले बात कर लेते हैं कर्म कारक क्या होता है। तो कर्ता के द्वारा संपादित क्रिया या किए हुए काम का प्रभाव जिस व्यक्ति या वस्तु पर पड़े उसे कर्म कारक कहते हैं। कर्म का चिन्ह है को, यानी इसका जो चिन्ह होता है वो क्या होता है? को। जैसे राम ने रावण को मारा, तो यहाँ रावण को क्या है कि कर्म है। नेक्स्ट अगर हम इसी के अथवा में एक और दे रखा है संप्रदान कारक क्या होता है। तो वाक्य में प्रयुक्त कर्ता जिसके लिए कोई क्रिया करे उसे संप्रदान कारक कहते हैं। संप्रदान कारक के विभक्ति चिन्ह के लिए, यानी कि इसका जो विभक्ति चिन्ह होता है ये होता है के लिए, या फिर इसका चिन्ह होता है को, ये दोनों होते हैं। जैसे राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पे रावण को, सॉरी यहाँ पे जैसे पुत्र को धन दिया, तो इसमें पुत्र क्या है? संप्रदान कारक है, क्योंकि यहाँ पे को, को का मतलब के लिए इसका चिन्ह है, तो इसके दो चिन्ह होते हैं, जैसे पुत्र को धन दिया।
क्वेश्चन इलेवन, इलेवन का देखिए यहाँ पे शब्द रूपाणी से संबंधित जो है क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसमें आपको कोई भी चार करने हैं, एक एक नंबर के यहाँ पे चार रहेंगे। सबसे पहला है राम, राम शब्दस्य चतुर्थी एक वचन, यानी कि जो राम शब्द रूप है इसकी चतुर्थी एक वचन विभक्ति क्या बनेगी, तो ये बनेगी रामाय। सेकंड है बालक शब्द की तृतीया बहुवचन विभक्ति, ये बनेगी बालकै, बालकै, ठीक है। थर्ड है लता शब्द की षष्ठी एक वचने, तो इसकी बनेगा लताया, इसका बनेगा लताया। किम पुल्लिंग के अंदर शब्द सप्तमी बहुवचन है, तो इसका बनेगा केसु, इसका बनेगा केसु। नीचे इसी के आगे जो मैं इनके आंसर लिखती हैं केसु। अस्मद शब्द सप्तमी एक वचन क्या बनेगी, मई, इसका बनेगा मई, मई। लास्ट में जो है बालक शब्द की षष्ठी बहुवचन, तो इसका बनेगा बाल का नाम, लास्ट वाले का यहाँ पे आ जाएगा बाल का नाम। ये सभी जो है रूप से रिलेटेड जो है प्रश्न पूछे गए हैं। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है राम शब्द रूप तृतीय विभक्ति बहुवचने, राम का जो है अगर यहाँ पे चतुर्थी की जगह तृतीय विभक्ति और बहुवचन क्या होगा, इसका आंसर आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताएंगे। क्वेश्चन ट्वेल्व, बारह का प्रश्न है, धातु रूपाणी से संबंधित प्रश्न पूछे गए, इसमें आपको कोई भी चार करने के एक नंबर के। सबसे पहला है पठ धातु लंग लकार मध्यम पुरुष एक वचने, तो इसका यहाँ पे क्या बनेगा, इसका बनेगा बारह का अपठ है, इसका बन जाएगा अपठ। सेकंड अगर ख की बात करें तो यहाँ पे लिख धातु लरिट लकार प्रथम पुरुष एक वचने, तो इसका बनेगा लेखी सेती। मैं इनको ऊपर वाले को रफ कर देता हूँ, उस ख का देखिए इसका बनेगा लेखी सैती, लेखी सैती, ये सेकंड वाले ख का रहेगा। ग का गम धातु लोट लकार उत्तम पुरुष बहुवचने, इसका बनेगा गच्छाम, इसका यहाँ पे जो है आंसर आएगा गच्छाम। ग का भू धातु लरिट लकार प्रथम पुरुष द्विवचने, इसका बनेगा भविष्यतः, इसका यहाँ पे आएगा भविष्यतः। अड़े का पा यानी कि पिब धातु लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचने, इसका आंसर बनेगा पिबतु, पिबतु। च सेव धातु लट लकार मध्यम पुरुष एक वचने, इसका आंसर आएगा सेव से। नेक्स्ट है यहाँ पे प्रश्न थर्टीन, प्रश्न तेरह का थर्टीन क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको ब्लैंक भरना है। ये आपका जो एक एक नंबर के तीन प्रश्न पूछे गए हैं, आपको पांच दे रखे हैं, कोई भी तीन करने हैं। मोहन है डैश सह वनम गच्छति, तो इसमें आ जाएगा यहाँ पे मित्रेण, सबसे पहले वाले में आएगा मित्रेण। ख का राम है डैश कान है अस्ति, सेकंड में आ जाएगा नेत्रेण। तीसरा ग पिता है डैश कुप्यति, इसमें आ जाएगा पुत्राय।
गह उभयतः वृक्षाः सन्ति, इसमें आएगा ग्राम, ग्रामम। अड़े लास्ट में देखिए अड़े का अलम, अलम के बाद आएगा विवादेन, विवादेन। नेक्स्ट है यहाँ पे प्रश्न चौदह, उपसर्ग जो है अलग करना है। यहाँ पे दो नंबर का जो है क्वेश्चन है, यानी कि एक एक नंबर को जो है यहाँ पे दो करने हैं, कोई भी आप जो है यहाँ पे आप कर सकते हैं। सबसे पहला है निवसंती, निवसंती के अंदर जो है कौन सा उपसर्ग जो किसी के पहले लगते हैं, तो इसके अंदर उपसर्ग है नी। आग, आगमिष्यति, इसमें जो है यहाँ पे आपका उपसर्ग रहेगा आ, पहले वाले का रहेगा नी। लास्ट में है विश विषिदति, तो इसमें क्या आ जाएगा वी, इसमें आपका रहेगा वी। लास्ट में देखिए यहाँ पे खंड अड़े, इसमें बहुविकल्पीय पाठ आधारित प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न सबसे पहले पंद्रह का, पंद्रह में देखिए पहला प्रश्न इसमें जो है आप देख सकते हैं यथा प्लस इच्छा, इसमें क्या आ जाएगा संधि करनी है, तो इसमें संधि क्या आ जाएगी अपनी यथे यथेच्छा, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन क्या होगा राइट। नेक्स्ट है सेकंड सप्ताहांते, इसकी जो संधि विच्छेद बनी करनी है तो इसमें आ जाएगा सप्ताह प्लस अंते। नेक्स्ट है पुस्तक दासा, इसमें कौन सा समास है, तो इसमें आपका समास है तत्पुरुष समास। गै विबहीना, इस पद में जो है विग्रह पद बताना है, तो इसका विग्रह पद करेंगे तो गै का अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा विभवेन हीना। अड़े का वामीन, इसमें जो है विलोम पद बताना है, विलोम पद क्या होता है किसी का उल्टा, तो इसका उल्टा क्या बनेगा दक्षिणे, दक्षिणेन, यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन ये अपना राइट होगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं च अदह है, अदह है इसका जो है विलोम पद बताना है, तो इसका उल्टा जो है क्या बनेगा अदह का च वाले का ऊपरी, सेकंड ऑप्शन राइट है। वृक्ष है, इसका जो है पर्याय पद बताना है, इसका पर्याय पद क्या होगा त्रुह, थर्ड ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। फोर्थ पवन है, इसका जो है पर्याय पद बताना है, तो पवन का जो है पर्याय पद क्या होता है समीर है, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट। आपको यहाँ पे देखिए अंबु का, अंबु का पर्याय पद कमेंट सेक्शन में बताना है, यानी कि अंबु का जो है पर्याय पद क्या होता है जरूर कमेंट सेक्शन में बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जय रुद प्लस तुमुन, इसका जो है संयोग करके इसका रूप लिखना है, तो इसका क्या बनेगा रोदितुम, सेकंड ऑप्शन राइट। सीतवा, इस पद में जो है कौन सा प्रत्यय, प्रत्यय क्या होते हैं जो बाद में लगते हैं, इसमें कतवा प्रत्यय, फर्स्ट ऑप्शन राइट। एकोनषष्टि इत्यस्मिन पदे क संख्या, इसकी पद जो है कौन सी संख्या है, तो ये संख्या है फिफ्टी नाइन यानी कि उनसठ।
एडे पिचासी अंक स्थान के संख्या वाच वाची पदम, तो इसकी जो है संख्या लिखनी है 85, 85 को यहाँ पे क्या बोलेंगे, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठह का पंचाशती। इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है क्या हो जाएगा, राइट। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है पैंसठ को संस्कृत भाषा में कैसे लिखते हैं, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं पैंसठ को। नेक्स्ट है अपने पास अड़े हस्त निर्मितानी, इसमें जो विशेषण पद बताना है मोदकानी, तो इसमें विशेषण पद क्या हो जाएगा, मोदकानी। सेकंड ऑप्शन राइट होगा अड़े का, डे का, सॉरी अड़े नहीं डे। फिर उसके बाद है डे के बाद देखिए डे बरांत बाल है, इसमें जो विशेषण पद कौन सा है, तो इसमें है भ्रांत। घड़ी को देख के समय बताना है। बालक है प्रातः वादने उत्तिष्ठ उत्तिष्ठति, तो इसमें क्या जाएगा, पाँच बजे हुए हैं तो पाँच बजे हुए हैं तो इसको बोलेंगे पंच। फोर, इसमें जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन पंच। तय का अहम प्रातः भ्रमणानि, यानी कि मैं घूमने जाता हूँ सुबह छः बजे, तो छः बजे को यहाँ पे क्या बोलेंगे, षडवादने, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट, षडवादने। यहाँ तक वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है। वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और भी वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS Education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको और भी वीडियो देखनी है तो मेरे YouTube channel MS Education TV के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आप मुझे Facebook, Instagram, Telegram या फिर व्हाट्सएप पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के बीच में मैंने आपसे जो कुछ क्वेश्चन पूछे हैं उन क्वेश्चन के आंसर आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आपको आंसर नहीं आते हैं तो भी ज़रूर कमेंट करें, मैं आपको उनके राइट आंसर बता दूंगा। Thanks for watching.